दोस्तों कैसे हैं आप सब? देखिए अभी ट्वेंटी सेवन फैब का की डेट है और टाइम है दो बज के तैंतीस मिनट। तो लाइव मार्केट में मैं कुछ दो सेटअप आपको बताना चाहूँगा जो आपका ये बहुत काम आएंगे। मैं आपको सिंगल लॉट से बताऊंगा, आप उसको डबल लॉट या ट्रिपल लॉट जितने भी लॉट आप बना लगाना चाहें लगा के सेटअप बना के देख सकते हैं। एक सेफ सेटअप बताऊंगा आपको और सिखाऊंगा आपको कि आपने वो सेटअप लेना है तो क्यों लेना है, आपका प्रिडिक्शन गिरेगा मार्केट तब क्या रहेगा, बढ़ेगा तब कैसे बनाना है, तो दोनों केस में आपको बताता हूँ मैं आपको। तो नॉर्मली सबसे पहले आपने क्या करना है, सेंसिबल ओपन करना है, सेंसिबल लॉगिन कर लेना। मैं सारे सेटअप उसी से बनाता हूँ। अगर सेंसिबल नहीं है तो मुझे बताइए, मैं लिंक दूंगा, उससे आप ओपन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> बाकी देखिए मेरा यू ये यूट्यूब सॉरी ये टेलीग्राम का चैनल है, जिसमें दो ग्रुप बने हुए हैं, Paper trading का और ऑप्शन फ्यूचर्स का। मैं इसमें देखिए जब मुझे समझ में आ रहा है सेटअप्स, मैं अपनी टीम को share कर रहा हूँ उसको। तो जो Paper trading ग्रुप है उसमें ऐसे लोग हैं जो वर्चुअल money से trade करके सीखना चाहते हैं, ताकि सीखने के बाद वो मार्केट में अपना रियल money लगा के कुछ अर्निंग कर सकें। ऑप्शन फ्यूचर जो दूसरा ग्रुप है, इसमें दोनों तरह के लोग हैं, वो Paper trade भी करना चाहते हैं और रियल money से भी अपना सेटअप बनाना चाहते हैं। तो मैं कुछ ऑलमोस्ट एक वीक से ज़्यादा हो गया, मैं एक सेम टाइप का सेटअप अभी सबको दे रहा हूँ। मैं चाह रहा था कि एक ही सेटअप पे बार बार काम करके पहले सीख लें वो लोग, एक सेटअप में एक्सपर्ट हो जाएं, फिर मैं दूसरा सेटअप लेके आऊँगा उनके लिए, ताकि अगर हम आप डेली अगर अपने सेटअप बदलते रहोगे तो आप कभी भी बेनिफिट में नहीं आ सकते मार्केट में। आपको एक या दो सेटअप पकड़ने पड़ेंगे, उस पर काम करना पड़ेगा। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। मैं पहले सेंसिबल देखिए मैंने लॉगिन कर रखा है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं nifty में आपको बताता हूँ, आप ये देखिए मेन क्या है इसका, आप बिफोर एक्सपायरी इसको यूज़ कर सकते हो, उसको वीकली भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक्सपायरी से एक दिन पहले भी यूज़ कर सकते हो। आप nifty, bank nifty, mid cap nifty, फिर nifty, आप हर चीज़ में इसको, इस सेटअप को यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी करना क्या है इसमें, मैं जस्ट nifty का एक चार्ट ओपन कर लेता हूँ। देखिए अब मुझे इससे कुछ नहीं करना है, इसका क्या बढ़ रहा है या गिर रहा है मुझे मतलब नहीं है। मैं आऊँगा चुपचाप अपना, या तो आप एन एस ई ऑप्शन चैन सीखना जान, कैसे देखना है आपको पता हो, रेजिस्टेंस कहाँ है, सपोर्ट कहाँ है, वो निकालना जानते हो, ठीक है, तब तो ठीक है। अदरवाइज़ मैं आपको और ईजी वे बता देता हूँ इससे। ऑप्शन चैन में आना है, सेंसिबल में आना है आपने, स्टेट में जाइए, स्ट्रेटजी बिल्डर देख रहे हैं यहाँ पे, इसको क्लिक कीजिए, बिल्ड एक न्यू कस्टम स्ट्रेटजी, ठीक है। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। अब मैं यहाँ डेट चेंज करता हूँ, मुझे लेनी है नियर बाय एक्सपायरी, कितना ट्वेंटी नाइन्थ फैब को है, टू डेज़ के बाद। अब देखिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालने का इजी वे बता देता हूँ आपको मैं।
चलिए अब हमें करना क्या है, हम देखेंगे जो ये रेड बार्स है ना, ये जो बड़े रेड बार देख रहे हो, ये दिखा रहा है कि ये कॉल सेलर बैठे हैं यहाँ पे। कॉल सेलर कौन होते हैं, जो चाहते हैं मार्केट यहाँ तक ना पहुंचे, यहाँ से नीचे गिरे। जो ग्रीन बार देख रहे हैं ये होते हैं पुट सेलर्स, ये चाहते हैं मार्केट यहाँ से बढ़े, मीन्स ये सपोर्ट करते हैं ग्रीन बार मार्केट को और रेड बार मार्केट को रेजिस्टेंस देते हैं, ऊपर जाने से रोकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हम एक सेटअप बना के देखेंगे। चलो मैं मानता हूँ पहला मेरा व्यू है कि मार्केट यहाँ से बढ़ेगा, कहाँ तक बढ़ सकता है पहले मुझे आइडेंटिफाई करना है। तो मार्केट अभी कहाँ चल रहा है, 22,179 चल रहा है, ठीक है। मुझे लगता है कि जो एक्सपायरी है 29 तक की वो मार्केट की अपसाइड में होने वाली है, मीन्स ग्रीन में ही होगी। तो उसके लिए मैं एक पहले निकालता हूँ कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है nifty. तो अभी चल रहा है 22,150 मानता हूँ मैं, क्योंकि ये 22,179, 22,200 के आसपास मान सकते हैं इसको हम। तो मैं 22,200 ले लेता हूँ। ये अभी मार्केट यहाँ पे है, कहाँ तक जा सकता है मार्केट? ऊपर अगर आप देखोगे जितने ग्रीन बार्स हैं ये सारे, ये सब क्या हो रखे हैं, छोटे छोटे बने हुए हैं। मीन्स यहाँ पे सपोर्ट तो मिल नहीं रहा है मार्केट को और रेजिस्टेंस बढ़ा है। चांसेस क्या है मार्केट यहाँ तक ना जाए, गिर जाए। पर मेरा व्यू है कि मार्केट जाएगा, ये सपोर्ट बड़ा हो सकता है कल को या परसों जाके, लोग ज़्यादा आ सकते हैं, इसमें बाइंग हो सकती है, ठीक है। तो मानता हूँ चलो ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड तक मार्केट जा सकता है, इसके ऊपर जाने के चांसेस कम है, यहाँ तक एक्सपायरी हो सकता है, मेरा व्यू ये है, पॉजिटिव व्यू है। तो मैं क्या करूँगा, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि मार्केट जा सकता है, एक्सपायरी हो सकती है इसके आसपास, वहां पे मैं सेल कर लूंगा दो लॉट, ठीक है। अभी आपको पे ऑफ ग्राफ ऐसे दिखेगा। अब क्या करना है आपने, नॉर्मली पहले इसको सिंपल बटरफ्लाई बनाएंगे, उसके बाद एडजस्ट करेंगे। अब आपने क्या करना है, ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड है, इसमें हंड्रेड माइनस करना है, ये आएगा ट्वेंटी टू टू हंड्रेड, इस पे बाय करना है। अगेन सेल वाले पोजीशन पे आना है, ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड, इस पे हंड्रेड आपने प्लस करना है, ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड, ये बाय कर लेना है। अभी क्या बना देखिए, सिंपल बटरफ्लाई बन गई आपकी, ठीक है। इसमें होगा क्या, अगर मार्केट इस ग्रीन जोन में बंद होता है आपका, मतलब एक्सपायर होता है, तो जब आपको इतना बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज लॉस होगा, चाहे मार्केट गिर जाए या ज़्यादा आपके उस एरिया से बाहर निकल जाए, तो दोनों केस में आपको फिर लॉस होगा, बेनिफिट के चांसेस कम है। अब इस केस में देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितना है, 24%, बहुत कम है, 50% मिनिमम होना चाहिए मुझे लगता है। फंड नीडेड आपके सामने है। अब मुझे इसको थोड़ा सा एक ट्रेडिशनल बनाना है, मतलब एक ट्रेंड बनाना है कि एक तरफ का जाए मार्केट तो मुझे बेनिफिट हो। अब मेरा व्यू कहता है कि मार्केट ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड तक जा, जा सकता है, एक्सपायर हो सकता है। मान लीजिए सुपर निकल जाता है मार्केट, उस केस में क्या करेंगे, बटरफ्लाई में बनाएंगे तो हमें लॉस देगा इसके बाद। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो लेग है आपका ट्वेंटी टू टू हंड्रेड वाला, इसको यहाँ से हटा के थोड़ा सा फिफ्टी पॉइंट दूर ले जाते हैं, ट्वेंटी टू वन फिफ्टी में। अब देखिए क्या हुआ, अब मार्केट ने यहाँ से 22 मैंने सेल किया था ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड, देखिए ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड यहाँ पड़ता है इस पॉइंट पे। अगर मार्केट यहाँ एक्सपायर होता है तो आपको फाइव थाउजेंड फोर फिफ्टी का बेनिफिट है। अगर मार्केट इससे ऊपर निकल जाता है twenty two three hundred forty, twenty two three, देखिए फोर हंड्रेड सेवेंटी, यहाँ तक कहीं भी एक्सपायर हो जाता है यहाँ पे जाके, तो आपको कितना फोर ट्वेंटी का बेनिफिट तो देगा ही देगा।
मार्केट ने आपका जो आइडिया लगाया था आपने कि ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड तक जा सकता है, उससे ऊपर चला गया, ट्वेंटी टू सिक्स ट्वेंटी चला गया, तीन सौ पॉइंट चार सौ पॉइंट और ऊपर चला गया, कितना ही ऊपर चले जाए आपको फोर ट्वेंटी तो दे के ही जाएगा। बटरफ्लाई के केस में क्या था, जैसे ही इस आपके एरिया से बाहर निकलेगा वो आपको लॉस दे देगा। अब हुआ क्या, आपका प्रेडिक्शन था कि मार्केट बढ़ेगा, मार्केट बढ़ा, लेकिन आपके एरिया से बाहर चला गया तो लॉस हो गया, तो उसका बेनिफिट नहीं हुआ लेने का कुछ आपको। तो ये आपका अपने सिक्योर कर लिया। अब इस केस में हुआ क्या, देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितना हो गया, फिफ्टी परसेंट हो गई, ये ठीक है। लॉस थोड़ा बढ़ जाएगा आपका इसमें टू थाउजेंड एट्टी। अब आपको मान लीजिए दूसरा ठीक है, आपने बोला कि यार मैंने यहाँ ले लिया, मार्केट कल हंड्रेड पॉइंट डाउन ओपन हो गया, क्या करेंगे वो भी देख लेते हैं। मान लीजिए अभी देखिए twenty two one eighty one चल रहा है यहाँ पे, मैं इसको माइनस करता हूँ, मान लीजिए ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवेंटी पे मार्केट ओपन होता है यहाँ पे, ठीक है। कल की डेट यहाँ चेंज कर लेते हैं ट्वेंटी एट्थ, तो आपको मैक्सिमम लॉस कितना दिखाएगा, सेवन फोर्टी वन रुपीज़ का दिखाएगा सिर्फ। ये जो लॉस है ये कब होगा आपको, ये ट्वेंटी नाइन्थ होगा, एक्सपायरी वाले दिन जाके होगा, जब आप ढाई तीन बजे के आसपास तक अगर trade को ले जाते हो और आपके अगेंस्ट में जा रहा है तब इतना लॉस होगा। अदरवाइज आपको सौ डेढ़ सौ पॉइंट और मैं नीचे कम कर लेता हूँ, मान लीजिए ट्वेंटी वन नाइन फिफ्टी नाइन पे सीधा ओपन होता है मार्केट, तब भी आपको अराउंड पंद्रह सौ के आसपास लॉस है, दो हज़ार लॉस तब भी नहीं है, ठीक है। तो ये मार्केट आपको टाइम देगा कि आपके अगेंस्ट में गया तो आप निकल सकते हो। अभी हम क्या बना रहे हैं कि हमारे फेवर में जा रहा है मार्केट, तो इसको मैं रीसेट कर लेता हूँ दोबारा से। अभी जहाँ मार्केट खड़ा है वहाँ पे आ जाते हैं, अभी मार्केट यहाँ खड़ा है, ठीक है। आपका व्यू वही था कि मार्केट बढ़ेगा। अब आप अपना रिस्क जो है कम ज़्यादा कर सकते हो, बेनिफिट को कम ज़्यादा कर सकते हो। कैसे वो दिखा देता हूँ। हमने इस बाय लेग को दूर ले गए थोड़ा, अगर हमें चाहिए यार नहीं यार बेनिफिट थोड़ा सा और बढ़ाना है हमें और रिस्क ले सकते हैं, तो जो हमने ट्वेंटी टू वन फिफ्टी बाइंग की उसको थोड़ा सा और पीछे ले जाते हैं, ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड कर लेते हैं। अब देखिए क्या हुआ, आपका बेनिफिट बढ़ गया यहाँ पे, प्रोबेबिलिटी बढ़ गई बेनिफिट की, तो लॉस भी बढ़ेगी थोड़ी सी, और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 53% बढ़ गया आपका, चांसेस बढ़ गए। अब क्या हुआ, मार्केट अगर तो यहाँ एक्सपायर हो गया ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड पे, जहाँ हम नेक्स्ट हमने अपना सेल किया था, तब तो आपको six thousand five hundred two eight का बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर कहीं भी निकल गया तो देखिए पंद्रह सौ से ऊपर आपको बेनिफिट है इसमें। पहले जब हमने सेटअप बनाया था उसमें हमें अराउंड फोर ट्वेंटी के आसपास दिखा रहा था, ठीक है। जितना रिस्क बढ़ाओगे बेनिफिट भी बढ़ेगा, ठीक है। बेनिफिट अब रिस्क कम करोगे थोड़ा बेनिफिट भी कम होगा, तो मार्केट ऐसे ही चलता है। ये थोड़ा आपको सेफ trade बताया है। तो आपका व्यू था कि मार्केट बढ़ के एक्सपायर हो सकता है, कहीं पे भी हो जाए। आपने जहाँ सोचा था वहां हो गया तो माला माल हो गया, अच्छा बेनिफिट मिल गया, उससे ऊपर निकल गया तो भी पंद्रह सौ पंद्रह सौ कोई कम अमाउंट नहीं है आपको। अगर आपका सिर्फ व्यू सही होना चाहिए कि अगर हाँ व्यू सही हो गया मेरा, ठीक है। अब हम रिवर्स करते हैं, मार्केट अब देखिए कहाँ है exam twenty two one eighty seven पे चल रहा है, तो ट्वेंटी टू थाउजेंड फिर मान लेता हूँ। मेरा व्यू है मार्केट यहाँ से गिरेगा, तो मुझे रेड बार देखने हैं, बड़े रेड बार कहाँ बन रहे हैं, रेजिस्टेंस कहाँ पे बन रहा है। तो एक तो यहीं पर ट्वेंटी टू टू हंड्रेड बना हुआ है, जहाँ मार्केट अभी आसपास है वहाँ बना हुआ है। मुझे लगता नहीं यार मार्केट इससे नीचे गिर सकता है, कहाँ तक जा सकता है मार्केट देखिए, मुझे लगता है यार मार्केट यहाँ तक जा सकता है। देखिए ट्वेंटी टू थाउज़ेंड पे छोटा सा रेजिस्टेंस है, लेकिन बड़ा सपोर्ट है। यहाँ तक मार्केट जाके रिवर्स भी आ सकता है। और दिन है हमारे पास दो खाली, तो मैं एक चांस लेता हूँ। मुझे लगता है नहीं यार, मैं यहाँ चांस ले सकता हूँ कि बाईस हज़ार पे मार्केट एक्सपायर हो सकता है, दो सौ पॉइंट नीचे जो अभी चल रहा है दो दिनों में। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सेल कर लूंगा दो लॉट, ठीक है। वही सिंपल बटरफ्लाई बनाएंगे, हंड्रेड पॉइंट दूर जाके बाय करेंगे, हंड्रेड पॉइंट इससे यहाँ पे बाय कर लेंगे दूर जाके, ठीक है। इसको हमने हेज कर दिया, बटरफ्लाई बन गया हमारा। अब हम इसको चेंज करेंगे। हमें क्या चाहिए, मुझे नीचे की साइड को हेज करना है, मीन्स नीचे की साइड सेव करनी। मान लीजिए बाईस सौ, मैंने जो मेरा था ये टारगेट की जहाँ मैंने सेल किया था कि ट्वेंटी टू हंड्रेड तक जा सकता है मार्केट, मान मार्केट इससे भी नीचे चला गया, दो तीन सौ पॉइंट और नीचे गिर गया, उस केस में क्या होगा, यहाँ बटरफ्लाई में तो मुझे लॉस हो जाएगा, तो मुझे नीचे वाले एरिया को बेनिफिट में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूंगा, twenty one thousand nine hundred दिखा रहा है नीचे की तरफ, इसको मैं दूर ले जाता हूँ, सॉरी ये मैंने बाय किया था। इस केस में भी क्या करेंगे हम, ये वाला twenty two thousand one hundred जो हमने लेग बाय किया था, इसको यहाँ से हटा के मैं हंड्रेड पॉइंट और फिफ्टी पॉइंट जो आपको ठीक लगता है आप पेमेंट कर सकते हो, तो मैं हंड्रेड पॉइंट पीछे ले गया। अब हुआ क्या देखिए, लॉस बढ़ गया मेरा, मैक्स लॉस इतना हो सकता है, मैक्स प्रॉफिट इतना हो सकता है। मार्केट इस पीक पे अगर एक्सपायर हो जाता है जो मैंने सेल किया है ट्वेंटी टू थाउजेंड, तो मुझे seven thousand three hundred thirty three rupees का बेनिफिट मिल जाएगा। अब मार्केट इससे भी नीचे गिर गया, जैसे मैंने आपको बताया, मैंने यहाँ आ गया, यहाँ गिर गया, ट्वेंटी वन सेवन ट्वेंटी तक पहुंच गया, तब भी एक्सपायरी डे वाले दिन मुझे two thousand three hundred thirty three rupees का बेनिफिट होगा। बहुत बड़ा बेनिफिट अगर एक या दो दिन में आपको इतना मिल जाता है। सिर्फ आपको व्यू बनाना है कि भाई यहाँ तक एक्सपायर हो सकता है, मेरा व्यू था यहाँ तक हो सकता है, मैंने अपना जो बाय किया था लेग उसको थोड़ा आगे ले शिफ्ट किया, मैंने अपना पीछे का एरिया पूरा, अब मार्केट चाहे हज़ार पॉइंट गिर जाए, दो हज़ार पॉइंट गिर जाए, मेरे को एक्सपायरी डे पे two thousand three thirty three rupees का बेनिफिट तो देगा ही देगा, इतना देना पड़ेगा मार्केट को। ये मैंने नीचे की तरफ अपना सिक्योर कर दिया पूरा। इस पीक पे अगर एक्सपायर हुआ तो बहुत बड़ा बेनिफिट है, और नीचे चला गया तो भी बेनिफिट है, बेनिफिट कम नहीं है। अब मार्केट कल यहाँ पे अभी twenty two one eighty five है, हम बड़ा मानते हैं कि मार्केट कल गैप अप ओपन हो गया, twenty two two ninety six पे ओपन हो गया, और यहाँ कल की डेट कर देते हैं ट्वेंटी एट, तब भी मुझे twelve hundred forty one rupees का लॉस दिखाएगा सिर्फ। अगर ये यहाँ ओपन होता है जाके, टाइम है टू फोर्टी सेवन का, देखिए अभी अभी का टाइम लेके चल रहा हूँ मैं, तो इस टाइम पे टू फोर्टी सेवन तक अगर मार्केट यहाँ रहता है, twenty two thousand two ninety पे भी रहता है, ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट अप रहता है, तो भी मुझे बारह सौ चालीस से ज़्यादा लॉस नहीं होगा इस, इस टाइम तक।
247 कल की डेट में इस टाइम तक अगर मार्केट यहाँ रहता है तो भी मुझे इतना ही लॉस हो रहा होगा one thousand one seventy nine rupees का। मैं अपने trade को काट दूँगा। अगर मुझे लग रहा नहीं भाई मार्केट यहाँ से गिरने वाला नहीं है, कोई चांसेस नहीं लग रहे हैं, तो मैं सेटअप से एग्जिट हो जाऊँगा, बाहर आ जाऊँगा। ठीक है, तो देखिए आपके अगेंस्ट में मार्केट गया तो छोटा लॉस के साथ आप एग्जिट हो सकते हो। आपके फेवर में आ गया, मान लीजिए नीचे आ गया, आराम से बैठ जाइए trade में, कोई टेंशन ही नहीं है आपको, कहीं भी एक्सपायर हो जाए आप, अच्छा बेनिफिट देके आपको जाएगा मार्केट। ठीक है, तो ये एक सिंपल मैंने आपको समझा दी, आई होप आपको समझ में आया होगा। मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा अभी यूट्यूब पे, कुछ क्वेश्चन से क्वेरी से आप इसके आप, आप मुझे डालिए, मैसेज कीजिए, मेरे ग्रुप में आइए, वहाँ मैसेज कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं वहाँ रिवर्ट कर दूंगा आपको। तो ये मैंने एक लॉट का सिखाया आपको। अब मैं इसको सिंपल एक काम करता हूँ, लॉट बढ़ा देता हूँ, मान लीजिए पाँच लॉट से करता हूँ, पैसे की प्रॉब्लम नहीं है अगर आपके पास, तो कितना मुझे thirteen thousand three three eight का लॉस हो सकता है, मैक्स लॉस एक्सपायरी डे तक। ठीक है, अब प्रॉफिट कितना हो सकता है, देखिए thirty six thousand six six three. Market गिर गया पूरा नीचे तक आ गया, तब भी मुझे देखिए eleven thousand six six three का बेनिफिट है। सेटअप अभी आपको पैसा कम क्यों लग रहा है इसमें, क्योंकि हम सिंगल लॉट से बना रहे हैं। सेटअप सेम रख सकते हैं, लॉट बढ़ा सकते हैं, लेकिन पहले प्रैक्टिस कीजिए, Paper Trade कीजिए। जब शॉर्ट शॉर्ट हो जाए, ये काम कर रहा है, मैंने आपको दोनों व्यू बता दिए, आपके व्यू पॉजिटिव जाएगा तो ऊपर की साइड को हैच कर सेव कर लीजिए, कितना ही बढ़ जाए ऊपर, आपके टारगेट से ऊपर निकल जाए तो बेनिफिट होगा। ऐसे ही सेम इसको नीचे की साइड भी हैच कर लीजिए, आपके टारगेट तक पहुंचा तो अच्छा बेनिफिट है, उससे और नीचे गिर गया तो भी बेनिफिट है, नीचे का मत गया तो बेनिफिट रखो, ऊपर ऊपर जाए तो अपना बेनिफिट रखो। तो इस तरह से बनाइए, और आपको अगेंस्ट में गया आपके तो छोटे लॉस में निकल जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैपिटल को बचाइए। चलिए dear, thank you very much.